तो फ्रेंड्स, अभी मैं रिसेंटली गायत्री कुंज हरिद्वार गई थी। वहाँ पे उन्होंने बहुत बड़ी एक प्रदर्शनी लगा रखी है जड़ी बूटियों की और विभिन्न भारतीय पौधों की। वहाँ पर मुझे असली शमी देखने का मौका मिला। वहाँ मैंने कई ऐसे पौधे देखे जो मुझे शमी से मैं कंफ्यूज्ड हो रही थी, जैसे खैर का पौधा, वो भी थोड़ा थोड़ा वैसा ही दिखता था। उसके बाद मैंने छुई मुई के पौधे को देखा, जो पौधे की भी पत्तियां कुछ कुछ वैसी ही लगती थी और मैं बिल्कुल कंफ्यूज्ड हो गई कि हमारे यहाँ नर्सरी में बॉम्बे में जो पौधा दिया जाता है वो तो बिल्कुल ही डिफरेंट रहता है, जो यहाँ पे शमी का पौधा मुझे देखने को मिला। अब असली शमी की बात करते हैं। असली शमी जिसे प्रोसोपिस सिनरेरिया कहते हैं, ये पौधा जो होता है वो राजस्थान में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। इसे हम खेजड़ी भी कहते हैं, सफ़ेद कीकर कहते हैं, शमी कहते हैं, स्पंग ट्री कहते हैं। पंजाबी में इसे जंड कहा जाता है, सिंध में उसे कांडी कहते हैं, तमिल ने इसे वंडी कहते हैं, गुजरात में सुमरी और कहते हैं। यही पौधा उत्तर प्रदेश में कुछ लोग उसे छोकरा नाम से भी जानते हैं। ये एक छोटा पेड़ होता है, इसकी ऊंचाई तीन से पाँच मीटर तक होती है। पत्तियां द्विपक्षीय होती हैं, प्रत्येक पर एक से तीन पंखुड़ी वाली सात से चौदह पत्तियां होती हैं। शाखाएं इंटरनोड्स के साथ कांटेदार होती हैं। फूल छोटे और मलाईदार पीले रंग के होते हैं। इसके बाद जो फलियां आती हैं उनमें बीज होते हैं, वो थोड़ा मटर की तरह लंबी होती है। यह पेड़ अत्यंत शुष्क परिस्थितियों में पाया जाता है। यहाँ सालाना एक सौ पचास मीटर से भी कम वर्षा जहाँ होगी वहाँ आप इन पेड़ों को पा सकते हैं, लेकिन ये गहरे जल स्तर की उपस्थिति का भी संकेत देते हैं। शमी का पौधा भारत के थार डेजर्ट से लेकर के पाकिस्तान से लेकर के अफ़गानिस्तान और सऊदी अरेबिया तक में पाया जाता है। ये पौधा जो है तमिलनाडु के भी कुछ स्थानों पे पाया गया है। शमी ट्री, जिसे तमिल में वन्नी ट्री भी कहते हैं, यह वृक्ष स्थल वृक्ष के नाम से जाना जाता है और भगवान शिव और मुरुगन स्वामी के मंदिरों के आसपास ये ज़रूर पाया जाता है। कहते हैं कि एक बार जब अग्निदेव को दूसरे देवता दौड़ा रहे थे तो उन्होंने अश्वत्थ और शमी की ही शरण ली थी और तब से उनको ये आशीर्वाद दिया कि कोई भी हवन या यज्ञ होगा तो तुम्हारी अग्नि से ही मुझे प्रज्वलित किया जाएगा। तो आज भी वैदिक तरीके से जब कहीं पूजन होता है तो दो अग्नि दो लकड़ियों को रगड़ कर ही अग्नि निकाली जाती है। उसमें से एक लकड़ी अश्वत्थ अर्थात पीपल की होती है और दूसरी शमी की होती है।
दोनों ही वृक्ष जो है बहुत ही ज़्यादा ऑस्पिशियस और पवित्र वृक्ष माने जाते हैं। शमी की पूजन कहते हैं हमारे शनि ग्रह की शांति करता है। शमी के पूजन से कहते हैं हमारे जीवन के बहुत सारे कष्ट दूर होते हैं। इसी शमी की पत्तियों को हम भगवान शिव पे भी चढ़ाते हैं और भगवान गणपति पे भी चढ़ाते हैं, अपने कल्याण की प्रार्थना करते हुए। मूलतः शमी की लकड़ी को अग्नि तत्व से ही एसोसिएटेड माना जाता है और मोस्ट फायर रिचुअल्स में इनका उपयोग किया जाता है। शनि की शांति के लिए भी शमी की लकड़ी के ऊपर हवन करने का विधान है। कथा ये भी है कि पांडवों ने अपने अज्ञातवास में जाने से पहले अपने समस्त अस्त्र शस्त्रों को एक शमी वृक्ष की शरण में रखा था, उसी में छुपा करके ही वो गए थे और वो उनके आने तक सुरक्षित रहा। कहते हैं भारत में राजा महाराजा जब युद्ध पर जाते थे तो वो भी अपने धन को और अस्त्र शस्त्रों को, उपयोगी सामानों को शमी के नीचे छुपा कर जाया करते थे। मान्यता है कि अच्छी नौकरी प्राप्त करने के लिए शमी के पौधे में अगर हम तांबे के लोटे से लाल चंदन डालकर जल चढ़ाते हैं और ओम नमः शिवाय की चैंटिंग करते हैं तो हमारी मनोकामना ज़रूर पूरी होती है। अब मैं आपको शमी से मिलता जुलता एक और पौधा दिखाती हूँ जिसे प्रॉस्पेस जूलीफ्लोरा कहते हैं, जिसे अंग्रेज़ों ने साउथ अमेरिका से लाकर भारत में रोपा था। दोनों के ही फूल पीले होते हैं, लेकिन मेन डिफरेंस ये होता है ये झाड़ की तरह होता है और शमी का एक प्रॉपर पेड़ होता है। इस जूलीफ्लोरा को विलायती बबूल के नाम से भी जाना जाता है और इसका रोपण भारत में बहुत जगह पर हुआ है। अब मैं जो आपको पौधा दिखा रही हूँ इसे डाइक्रोस्टैचिस सिनेरिया कहते हैं। यही पौधा आपको नर्सरी वाले बेचते हैं, जिसे वीरतरु हिंदी में कहा जाता है। इसके और Real shami के बीच में काफ़ी अंतर होता है। इसकी पत्तियां थोड़ी छोटी होती हैं और इसमें जो फूल आते हैं वो बैगनी रंग के आते हैं, लेकिन शमी के पौधे के फूल येलो कलर के होते हैं। आशा करती हूँ कि मेरा ये छोटा सा प्रयास आपको ज़रूर पसंद आया होगा। प्लीज़ वीडियो को दूसरों के साथ शेयर ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने प्यारे कमेंट देना ना भूलें। नमः शिवाय।